नमस्ते, आज मैं आपको एक नया डिज़ाइन बॉर्डर का सिखाने जा रही हूँ। ये देखिए, ये कैसे बनता है, ये मैं आपको बताती हूँ। बॉर्डर में जैसे एक उल्टा एक सीधा बनाते हैं, इसमें भी वैसे ही बनाना है, बस एक धागा पलटना है, वो देखिए कैसे पलटते हैं। पहला फंदा सीधा है, इसको सीधा ही बुनेंगे। फिर एक उल्टा, उसको भी उल्टा ही बुनेंगे। फिर ये तीन फंदे इकट्ठे उतारेंगे, एक सीधा है, एक उल्टा है, फिर एक सीधा है। ये हम तीन फंदे उतारेंगे ऐसे और उतार के इसको धागे को ऐसे पीछे लेके जाएँगे और फिर इनको वापस सिलाई में वापस उतार लेंगे ऐसे, और इस धागे को खींच के ऐसे करेंगे। अब ये जो पहला सीधा फंदा है इसको ऐसे उतारेंगे, उसके बाद इस उल्टे फंदे को हम बुन लेंगे। देखिए ऐसे, उल्टे के बाद जो सीधा है वो भी बुनेंगे, फिर इसके बाद जो उल्टा है उसे भी बुनेंगे। फिर वैसे ही करेंगे, तीन फंदे, जो पहला सीधा, उल्टा, सीधा, इनको उतार लिए सिलाई में, धागा ऐसे घुमाएंगे पीछे, फिर इन तीनों फंदों को वापस उसी पहले वाली सिलाई में उतार लेंगे। अब ये जो पहला सीधा फंदा है इसको ऐसे उतारेंगे, उल्टा बुनेंगे और सीधा भी बुनेंगे। फिर एक ये उल्टा है आ गया दोबारा, फिर इसको बुनेंगे, फिर उसके बाद फिर सीधा, उल्टा, सीधा, और ये धागा ऐसे पीछे लेके जाएंगे और इन तीनों फंदों को वापस उतार लेंगे सिलाई में और इस धागे को आगे ले आएंगे। और ये जो सीधा फंदा है इसको नहीं बुनाना, इसको ऐसे उतार लेंगे और उल्टा बुनेंगे। फिर वो जो इसके बाद सीधा है उसको भी बुनना है, फिर एक उल्टा आ रहा है, फिर उसको बुन लेंगे। ऐसे ही पूरी सिलाई करनी है।
सीधा उतारा, उल्टा बुना, ये सीधा भी बुनना है, उसके बाद फिर ये उल्टा बुनना है। फिर वैसे ही करेंगे, तीन फंदे उतारेंगे, पहला सीधा, उल्टा, सीधा, और धागे को ऐसे पलट देंगे और इस धागे को आगे की तरफ ले आएंगे और सीधा बनाएंगे। जो सीधा फंदा उसको नहीं बनाना, उल्टे को बनाना है और सीधे को बनाना है, फिर उल्टा, ऐसे पूरी सिलाई करनी है। पर वैसे ही करना है, तीन फंदे उतारने, सीधा उल्टा सीधा, और धागा घुमाना है पीछे से और वापस आगे की तरफ लेकर आना है। फिर सीधा नहीं बुनना, उल्टा बुनना है, फिर सीधा बुनना है, फिर उल्टा बुनना है। अब ये जो दो फंदे बचे हैं इसको ऐसे ही बुन लेंगे, सीधे को सीधा बुनेंगे और उल्टे को उल्टा, ठीक है। अब उल्टी सिलाई में जो सीधा फंदा है उसको सीधा, एक उल्टा एक सीधा जैसे बनाते हैं बॉर्डर वैसे ही बनाना है पिछले तरफ का। पूरी उल्टी सिलाई ऐसे ही बनानी है, एक उल्टा एक सीधा, जैसे हम बॉर्डर बुनते हैं उसी तरह से।
अब हमने देखना है कि ये जो ऐसे बन रहा है, धागा पलटना है तो ये सीधा फंदा तो ऐसे ही बनेगा और ये उल्टा भी ऐसे ही बनाना पड़ेगा हमें। और इसके बाद ये सीधा भी ऐसे ही बनेगा, फिर ये उल्टा भी ऐसे ही बनेगा, क्योंकि धागा इधर आगे की तरफ लेना, क्योंकि वो फिर एक के ऊपर एक नहीं आना चाहिए। अब ये जो है तीन फंदे उतारेंगे ऐसे ही और धागा ऐसे पलटेगा, पीछे से घुमा के वापस आगे लेकर आना है। सीधा फंदा नहीं बुनना, उल्टा बुनना है और सीधा भी बुनना है। फिर उल्टी सिलाई उल्टी और उल्टा फंदा उल्टा ही बुनना है और ये तीन फंदे दोबारा फिर उतारने हैं और इनके पीछे से धागा घुमा के लेकर आना है। ऐसे सीधा नहीं बुनना, उल्टा बुनना है और ये ऐसे इस तरह से ये धाग, ये वाला जो है धागा पलट गया तो ये इधर आएगा। ये धागा धागा जो है आगे पीछे जैसे इसमें आ रहा है, एक के ऊपर एक धागा ना आके ये ऐसे टेढ़े टेढ़े धागे चल रहे हैं। देखिए इसमें इस तरह से ये बॉर्डर बनेगा। मैं बना रही हूँ अभी देखो। अब ये उल्टा फंदा उल्टा बुनना है और इन तीनों के फिर ऐसे घुमाना है, धागा घुमा के आगे की तरफ लाना है। सीधा नहीं बुनना, उल्टा बुनना है और ये वाला सीधा बुनना है, फिर उल्टा भी बुनना है। जैसे हम बॉर्डर बनाते हैं बस वैसे ही बनाना है, बस धागे को पलटना है ऐसे, तो एक नया design का बॉर्डर बन जाएगा। ये देखिए ऐसे घुमा दे, बस में धागा ही घुमाना है, जैसे बॉर्डर बनाते हैं वैसे ही बनेगा। बस बस इस तरह से एक नया design का बॉर्डर आ जाएगा आपके सामने।
बाद का जो फंदा बचता है उसको वैसे ही बुन लेंगे, उल्टा बचा है इसको उल्टा ऐसे ही बना लेंगे। और उल्टी सिलाई में जैसे है वैसे ही बनेंगे, सीधे के ऊपर सीधा, उल्टे के ऊपर उल्टा, जैसे बॉर्डर बनते हैं। देखिए अब इधर से ये सीधा फंदा ऐसे बनेंगे और उल्टा आ रहा है तो इसको उल्टे को भी ऐसे ही बुन लेंगे, क्योंकि हमने सीधे के आगे से धागा पलटना है। एक सीधा उतारा, एक उल्टा उतारा, एक सीधा उतारा और ऐसे बुन लेंगे। और ये धागा घुमा के आगे की तरफ ले आए। सीधा नहीं बुनना, उल्टा बुनना है, सीधा बुनना है और ये जो उल्टा है ये भी बुनना है। उल्टे के बाद फिर जो सीधा आएगा उससे धागा ऐसे पलटेंगे, ये ऐसे करके। सीधा नहीं बुनना, उल्टा बुनना है और ये वाला सीधा बुनना है, फिर ये उल्टा बुनना है। ये देखिए बिल्कुल वैसे आ रहा है ना।